इंद्र धनुस का निर्मान आकास में होने वाली एक प्रकास ये घटना है जो की जल की करोडो असंखे बूंदों के द्वारा घटित होती है प्रकास की किरण जब जल में प्रिवेस करती है जल की बूंद में तो उसका परावर्तन और अपवर्तन होता है जिसके बाद जब वह बूम से बाहर आती है तो वह साथ रंगों में बिल्भक्त हो जाती है जिससे इंद्रधन उसका निर्मान होता है